कुछ दिनों पहले Ambati Rayudy इंटरनेशनल क्रिकेट को अलविदा कह चुके हैं, लेकिन उसके बाद आयरलैंड के तरफ से उन्हें एक ऑफर आया है वहां के क्रिकेट टीम का कैप्टन बनने का। तो क्या वो इस ऑफर को एक्सेप्ट करते हैं या फिर रिजेक्ट, चलिए पूरी खबर जान लेते हैं। तो दोस्तों, कुछ दिन पहले Ambati Rayudy इंटरनेशनल क्रिकेट को अलविदा कह चुके हैं और ये डिसीजन उन्होंने गुस्से में लिया क्योंकि वो बीसीसीआई से नाराज़ थे, क्योंकि उनके अच्छे प्रदर्शन के बाद भी उन्हें टीम में जगह नहीं मिल रहा था। उन्हें उम्मीद था कि उन्हें वर्ल्ड कप 2019 में उन्हें जगह मिलेगा, लेकिन उनके साथ अनदेखी किया गया, यानी उनके अच्छे प्रदर्शन के बाद भी उनके अनुभव को दरकिनार किया गया और उनके प्रदर्शन को भी उनके जगह और प्लेयर को शामिल किया गया, जैसे ऋषभ पंत। फिर भी वो इतना गुस्सा नहीं थे, लेकिन शिखर धवन के चोटिल होने के बाद मयंक अग्रवाल को टीम में वापस बुलाने से वो और भी गुस्से थे, क्योंकि उन्हें पता था कि उनसे कहीं बेहतर Ambati Rayudy खुद एक खिलाड़ी है, बट उन्हें नहीं बुलाया गया। उसके बाद वो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गए। उसके बाद उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट को अलविदा कह दिया। जैसे ही वो ये निर्णय लिया, उसके बाद पूरे क्रिकेट जगत में कंप मच गया। जितने भी दिग्गज खिलाड़ी थे, जैसे सचिन तेंदुलकर और भी बहुत सारे बड़े-बड़े प्लेयर, सबने इसके बारे में निंदा की कि उन्हें अभी क्रिकेट को अलविदा नहीं कहना चाहिए था। वो एक बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं, उनका भविष्य बहुत अच्छा था, लेकिन Ambati Rayudy ने इंटरनेशनल क्रिकेट को अलविदा कह दिया है। उसके बाद जैसे ही ये खबर आयरलैंड को पता चला, वहाँ से उन्होंने Ambati Rayudy को आयरलैंड के तरफ से क्रिकेट टीम में खेलने का न्योता दिया और साथ ही साथ वहाँ के आयरलैंड की टीम के कप्तानी भी सौंपने का मौका दिया। देखते हैं Ambati Rayudy इस ऑफर को एक्सेप्ट करते हैं या फिर रिजेक्ट। आयरलैंड ने साफ-साफ कह दिया है उन्हें वहाँ का नागरिकता देने के लिए भी वो तैयार हैं और साथ ही साथ वहाँ की क्रिकेट टीम का कैप्टन बनाने के लिए भी तैयार है, क्योंकि उन्हें पता है, आयरलैंड को पता है कि Ambati Rayudy एक बहुत ही बेहतरीन प्लेयर हैं। उन्होंने अपनी छोटी सी करियर में बहुत रन बनाए हैं, इसका लाभ आयरलैंड को हो सकता है, इसीलिए उन्होंने उनके, उनको ये ऑफ़र दिया। अब देखते हैं Ambati Rayudy उस ऑफ़र को एक्सेप्ट करते हैं या फिर रिजेक्ट। आप क्रिकेट लवर है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या उन्हें आयरलैंड के खिलाफ खेलना चाहिए या फिर नहीं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you for watching.